बिस्मिल्ला रुख्मान रर्राखीम असलाम अलेकम वेलकम टू मोसन प्रोपर्टी चैनल इस वीडियो में लाएं है छे मरला डबल स्टोरी घर जिसका ये फ्रांट एलिवेशन आपके सामने है और ये निया घर है दोजार चोबिस की कंस्ट्रक्शन है 250 स्केर फिट वाला मरला है घर के बाएर ये 18 फिट फ्रांट गली है लोकेशन नियू लालाजार काल्टिक्स रोड रावल पिंडी तो वीडियो में आपको घर का मकमल इंटीरियर दिखाते हैं साथ इस घर की जनरल इंफर्मेशन भी फ्राम करते हैं तो वीडियो मकमल देखि और सामने में अंट्रस है लेटिस्ट डिजाइन पर ये बनाया गया घर है टाइल फ्लोरिंग इसमें वर्क है ये इनसाइड इसकी सीलिंग है ये निशिस बननी होई हैं बीच में सामने मीडिया वाल है टीवी लाउंच का ऐसा आप देख रहे हैं और ग्राउंड फ्लोर प तो इसका पहला बेड्रूम आएगा ये लेफ्ट साइड पे कबट और ये आगया इसका बेड्रूम है अटैच बात डाउन सीलिंग और बात आपको वाज़ा करके दिखा देते हैं फसैलिटिस की बात आपको कर दें कि बिजली पानी गैस तीनों सोलते मवजूद है ये इस का अटैच बात इसमें शावर है वैनिटी है टैल का प्रॉपर काम है और इसके अलावा ये कमोड लगा हुए इसमें वरकिंग वाटर पॉइंट्स और वेंटिलेशन के लिए साथ जगा रखिये दूसरी तरफ ओपनिंग है ये बीच में मिरर लगा है बड़ा प्यारा ये और डॉकुमेंट्स घर के किलियर है रिजिस्ट्री पे है मैप अप्रूव्ड है इसका साथ साथ आपको जनरल इंफरमिशन भी प्राम करेंगे सेरिया के हुआले से तो ये इसका सेकंड बैड डूम है में रोड से ये घर हर ली दो मिनट की मसाफ़त पर है और सेकंड बैड डूम के ये ओपनिंग इस तरफ है पहले जो आपको अटैज बात दिखाया था बैड डूम के साथ उसकी ओपनिंग ये थी और ये कबट इसमें भी ये डाउन सीलिंग अटैज बात वाज़ा करके ज़रा आपको दिखा देते हैं इसमें एशन डिजान में सीट है शावर है और वाश बेसन है और मज़ीद आपको थोड़ा ये किलियर करें इसकी जो वेंटिलेशन दूसरी तरफ भी अपनिंग है टैल कैस में प्रॉपर काम किया गया है तो बड़ी खुबसूरत इसकी कंस्रक्शन है फिजिकली आप विजट करना चाहें तो फिज पुशिश होती है कि आपको सारे घर की वीडियो जो है वो कंप्लीट दिखाई जा सके क्योंकि कुछ क्लाइंट जो होते हैं वो आउट सिटी से होते हैं तो यह जिसका ओपन किचन किचन कैबनेट वगएरा सब कुछ इसमें है सिंक है स्लेब है किचन डिजाइन में तियार किचन टैल्स लगाई गई है जरा अंदर से भी आपको कंडिशन दखाते हैं इसके यह टीवी लाँच के साथ ही है यह किचन जो है तो सामने इसका यह ड्राइंग रूम है यह ड्राइंग रूम एक ओपन ड्राइंग रूम कहलाएगा इसमें भी अटैच बात है और इस ड् मोड है वाश बेसन है टैल का प्रॉपर इसमें काम किया गया है और वरकिंग वाटर पॉइंट्स है इसमें तो यह इसका ग्राउंड फ्लोर है ग्राउंड फ्लोर के बाद अब आपको ले चलते हैं उपर वाले पोर्शन पे वो भी आपको वाज़े करके दिखाते हैं यह ट्रोपिकल गिरे नाइट का इस्तमाल किया गया है और साथ स्टील इरिलिंग भी है और होनी भी चाहिए तो यह उपर बलकिनी और यह उपर वाला पोर्शन आ चुका है इसमें भी यह ड्राइंग रूम है सामने इंट्रस है और टायल फ्लोरिंग मरक है बलकिनी से आप जर कि अट्रैक्टिव इंवायरमेंट है यहां का तो अब चलें उपर वाला पोर्शन देखते हैं जी तो यह सीलिंग में अंट्रस से चलते हैं क्योंकि ड्राइंग रूम यहां भी इसी तरह रही है वह आपको आगे जाके दिखा देंगे बात में पहले यह टीवी लाउंच स आपको दिखाएंगे क्योंकि वीडियो बनानी के पर्मिशन मकमल है तो इसलिए वीडियो भी आपको मकमली दखानी चाहिए यह कबट और अगे है जी यह बेड्रूम अटैच बात साथ ओपनिंग और यह निशिज टाइल फ्लोरिंग वर्क और डाउन सीलिंग तो प्रॉपटी का रेटर की बात की जाए तो हमारे पर जो इन्फरमेशन होती है वही आपको फ्राम करते हैं कोई अपने से अजाफी इन्फरमेशन नहीं होती तो यह अटैच बात है कमोड है इसमें टैल का प्रॉपर काम है शावर है वाश बेसन है जी तो बात की जा रही थ 70,000 रपे तक है राउंड अबाउट तो यह सेकंड बैड रूम है इसमें भी डाउन सीलिंग टाइल फ्लोरिंग बारक इस तरफ साथ कबट भी है अटैज बात है और उपनिंग जो है सेम टू सेम जैसे ग्राउंड फ्लोर पे सेकंड बैड डूम के साथ आपने देखा कि ओपनिंग इसकी विंडो की जगा बनी हुई है इसमें सब कुछ अफराल है एशन डायन में सीट है शावर वाश बेसन टैल का प्रॉपर काम है इसमें उपर वेंटिलेशन के लिए भी जगा बनी हुई है तो रेंटल वैलियोद इसलिए आपको बताई जाती है क्योंकि कुछ लोग घर गरेदने के बाद रेंट आउट करते हैं तो उन्हें ये भी मालुमाद चाहिए होती है कि इस खर की रेंटल वैदियों कितनी है अगर इस खर को खरीद कर रेंट आउट किया जाए तो तो जो दूसरे बेटरूम के साथ ओपनिंग है वो जे राइट साइट पे है और इस से आगे ये उपर उपन किचन है दो किचन होगे इस घर में एक ग्राउन प्रोर पे है और ये एक उपरोले पॉर्शन पे अवराल सारा मिटीरियल यहां भी है किचन कैबनेट वगएरा सिंक है और बहुत ही प्यारा घर है माशाला से जो क्लाइंट इस घर का विजट करेगा जिसकी रेंज होगी यह घर के खरीदने की इन्शालला उसके इंट्रेस्ट में आएगा बाकी वरिच्वल टूर तो आपको करवा दिया है यह घर का सेम ऐसे उपर भी ओपन ट्राइंग रूम साथ अटैज बात बड्रूम के साथ भी अटैज बात है और कोई भी काम इन प्रॉग्रस नहीं है कमोड वाश बेसन और इस टाइल का प्रॉपर काम तो यह दोनों पोर्शिन हो गए पहले आपको ग्रॉंड फ्लोर दिखाया यह आपको फर्स फ्लोर दिखाया है इस से उपर घर का च्छत है वो भी आपको वाश्य करके दिखाया देते है जी तो यहां से उपर चलते है आखर में आपको घर की डिमांड भी बताएंगे कुछ लोग वीडियो को कम्प्लीट देखे बिना ही कॉमेंट कर देते हैं कि घर की डिमांड आपने नहीं बताई गर की डीमांड बताई जाती है आप जरा वीडियो को कम्प्लीट देख लिया करें यह उपर मम्टी है वीडियो को कम्प्लीट देखने का आपको यह भी फाइदा हो जाता है कि आपको वराल सारी इंफर्मेशन मिल जाती है गर के अवाले से और प्रॉप्टी के अवाले से भी सिंगल दिर्वाज़ा उपन करें तो यह घर के चछत आगे आ जाता है जी तो घर के चछत पे आने से एक तो यह पता चलता है कि घर यह कालम बीम पर बना हुआ है या नहीं बना हुआ साथ आस पास की जो अबादी होती है उसकी सुरतियाल का भी जाइज़ा हो जाता है तो यह आस पास की आप सुरतियाल देख सकते हैं और भी घर बनने हुए यहाँ पर तो मजीद घर के फ्रांट के तरफ चलते हैं और उपर से एक रिव्यू वह आपको दे देते हैं यह आगे इसकी फ्रांट गली तो यह अवरांद घर का इंटीरियर था वीडियो में आपको मादमाद भी फ्राम की और आखर में इसकी डिमांड बताते हैं जी तो डिमांड इस घर की एक पचासी यानि एक क्रोड पचासी लाग रुपे है जिसमें टेबल टाग पर क्लाइन्ट के साथ रायत भी की जाएगी अगर आप इस चैनल पर पहली दफ़ाएं हैं तो चैनल सबस्क्राइब कीजेगा बेल आइकन को प्रेस कीजेगा ताकि इस चैनल पर आने वाली और वीडियो के नोटिफिकेशन भी आपको मौसूल हो इस चैनल पर आपको रवल पिंडी और इसलामाबाद से मुखलिफ घर